तुम अब से ऐसा कुछ नहीं करोगे जिसके कारण तुम्हारे पिता तुम्हें निश्कासित करें नहीं करूंगा माता जब तक आपका या पिताश्री का आदेश ना हो तब तक मैं घर का त्याग नहीं करूंगा किन्तु मुझे भय है कि एक समय अवश्य ऐसा आएगा जब आप स्वैम मुझे घर का त्याग करने का आदेश देगी नहीं कर अब हमें ऐसा कोई आदेश तुमें नहीं देना होगा क्योंकि आदेस दिने के लिए हम जीवीत ही नहीं होगे जलती हूँँ बाती को देखे हैं जब से पहले उस बाती को जीवन देने वाला ही जलता है पर तुम्हारे ये संगर्ष तुम्हारे परिवार का बलिदान लेगा कर्ण महरानी कुंती ने तुमको बुलाया है किन्तु क्यों राधा महरानी की आदेश को किन्तु परंतु नहीं पुछा जाता चाव पुद्र कि वसंद पंश्मी के उत्सफ के देन यदी काण यहां रहा तो हमें पच्ताने का अफ्सार आएगा व्राधाश्य महरानी कुंती का आदेश ना होता तो कंड को पुन रिष्कासित कर देता कंड को एक बहुत बड़ी विपत्ती से सुरक्षित करने का यही एक मार्ग है नहीं आ रहे हैं सुरक्षा घर में होती है वर्में नहीं मैंने निर्ने किया है वसंद पंशमी से पूर्फ मैं करन का विवा करवा दूंगी अपनी पत्नी को निराधार छोड़ कर घर का त्याग करने का किसी को अधिकार नहीं है यह केवल परंपरा ही नहीं इश्वर का विधान है करन को इश्वर के विधान को मानना पड़ेगा करन को इश्वर कर दोड़ेगा कर दो ऑपर्फ मैं है करन को इश्वर का विधान है झाल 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 वनके सम्राठ आपने मेरा लक्ष हिला दिया अन्य था मैं अवश्य लक्ष भेद कर लेता अवश्य आप तो राजकुमार हैं युद्ध में शत्र को आदेश देंगे कि वो हिले नहीं तो वो बिना हिले बिंद जाने की प्रतिक्षा करेगा आपको युद्ध का अनुभव है जीवन का अनुभव है राजकुमार अरजन और मेरा जीवन भी युद्ध से कम नहीं तात्तर्या आपके प्रश्णों का प्रहार हो रहा है आप मुझे आज्या दीजी आपकी माता से मिलने का आदेश है यदि अपने तीर को अधिक दूर पहुचाना है तो अपने धनुष की प्रत्यंचा थोड़ी और द्रड कीजिए अन्यथा तीर आधे मार्ग में ही गति छोड़ देगा उलीज़ दोड़ा है यह यह जड़ दोड़ा है भी प्रत्यंचा थाल प्रत्यंचाँ दूर आधिए झाबैंट दोड़ा जब प्रत्यंचा हुआ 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 है छलिए इस दिशामे रस भी नहीं है इस दिशामे चलिए जिन्टू इस दिशामे आम हैनुकुल मुझे आमकी सगनारी है आपकी भुक तुमायाई ब्राताशी क्या क्या सुगन्दा जाती आपको फड़ी और भुक बड़ेगी तापको मनिशे के मुख में आम का आकार दिखाई देने लगेगा तुम्हारे मुख में मुझे कद्दू दिखाई दे रहा है नकुल कारिण जानते हो आवश यह क्योंकि आपको कद्दू का स्वाथ प्रिया नहीं हाँ इसलिए और यदि मेरी चेश्टा कर रहे हो तो वास्तव में तुम्हारा मुख कद्दू जैसा हो जाएगा अब चलो आम दूनते हैं देख देख कद्दू मुख कितने सारी आम है अन्न के विशे में मुझे कभी भी मित्या आभास नहीं होता कितने आम खाओगे जैस्वराजा जितने पेड़ से गिरेंगे वो सब खाजाओंगा वह गुटली भी इस यहां आम के पेड़ से गिरी है ब्राता भीफ आओ खाओ अब पेड़ पर बैठो तो कुछ आम चोड़ कर दो ना आपको प्रतीत हो रहेगी है सारे आम के व्रुक्ष आपके है इनके पिता राजा थे ना सब उनका अधिकार था सारे अस्तिनापुर पर आजा थे लिए इनके पिता स्वर्ग वासी हो चुके है और आभी केवाज स्वर्ग के आमके वरुक्ष पर इनका अधिकार है, हस्तिनापुर्के नहीं ये सार वरुक्ष हमार है ब्राता भीम, क्योंकि हमारे बितार राजा है चलिए ब्राता छे, कुछ और खाले ला अरे ब्राता भीम, यदि आप भीक मांगोगे न, तब ही आपको आम प्राप्थ होगा तनियासी के पुत्रों को भीक्षा मांगने में क्या अलाज? आपके पिता ने भी भीक्षा मांगी होगी अबर्श्या, पिता ने तो भीक में राज्य मांग लिया था ज काते हैं? बीक बांगी? आम पाहिέ! आम पाहिए! आम पाहिए! बोत्त रहां? पुत्र नहीं, सूत पुत्र का. कर दो, कर दो, कर दो दो, कर दो. प्रणिपात महरान, आदेश ने, बिंती है, तुझे तुम्हारी साहयता की आवशक्ता है कर्ण सूत पुत्र वन में साहयता करते हैं महरान, राजभवन में केवल सेवा करते हैं, और महरानी केवल आदेश देती मेरे पुत्रों को तुम्हारे साहयता की आवशक्ता है महरानी, आपके पांचों पुत्र सक्षम हैं, और अपनी रक्षा करने में समर्द भी हैं, फिर भी उनको मेरी साहयता की आवशक्ता है मैं उनके सामर्थ को भली बाती जानती हूँ करन, और वो हस्तिनापुर से अंजान है महराज के पुत्रों का व्यभार, इस समय अनुच्चित है इस कारण मैं अपने पुत्रों को लेकर चिन्ते थूँ तुम्हारी उनके साथ मित्रता हो गई है संगर्ष के साथ होने वाली मित्रता और शत्रता, सैदेव डिंड होती है मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे पुत्रों का हस्तिनापुर में मार्ग दरशन करवा पाऊंगे मुझ पर आपको अधिक विश्वास है महराणी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि रक्त के संबंद से भी अधिक कहन संबंद है तुम्हारे साथ तुम्हारे मुख का तेज मुझे फिश्वास का निगी प्रेनना दे रहा है मांगे मांगे भीक मांगे भीक मांगे चलिए ब्रादाशी माता ने कहा था मुझे स्मारान नकुल इंतो देश्शासन उच्छित कह रहा है इंतो देश्शासन उच्छित कह रहा है इंतो ब्रादाशी कहते थे प्रक्रिती इश्वर का ही यंग है इसलिए व्रुक्ष, बेल, आकाश, धर्ती इन सब से हम रिक्षा मांग सकते हैं यह आमरे व्रुक्ष रिपा करके मुझे आम दीजिए मैं वच्छन देता हूँ आपके व्रुक्षे, जो कुछ भी गिरेगा उसे मैं आपका प्रसाद समझ कर खा जाओंगा झाप तेत आमरे लातत तो प्रसाद देत व्रुक्षे, जो घ्रुक्षे जो आपके मांत दिए जन्मार्ण दान दिए जापके व्रुक्षे, जो रिक्षा विझाविक्ष्ण दिए हाँ, संदरी, छोड़ा, ठ्रुक्षे कोई जाना मद, मेरा बचन दा कर भी पिवर निया इसे में का जाओगा वागा। आप सब या प्रुक अदर भीमता भोचान है! शोड़ा! अप्रादर दिरयोडन्, रख्या किणिये! शोड़ा! रख्या किणिये! लाओ! अच्मरन रहे! मेरा ना प्रुको अदर भीम है! किसी देन में बास्तां में तुमसा कुपाचा जारू सामर्थ भी है और ये सूध भी नहीं है अब इनका क्या करेंगे राजकुमार दुर्योधन प्राणिपाद तुमें जिन्ता करने की आवशक्ता नहीं है करन राजकुमारों के साथ राजकुमारों वाला न्याय होता है और वो करना मैं जानता हूँ अवश मुझे पूरा विश्वास है यह आप अवश्य जानते होंगे किन्तु इनकी माता का आदेश है कि मैं इनके साथ रहूँ राजकुमारों के न्याय में कहीं एक सूत आडे ना जाना आडे ना जाना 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 तर्वां दिल्दारात्मदी संट पर धिए ली आमान डुर्ट कर दीद दरान्मधी संस sashय में नभी कि लादे नर्म किसी कर दे पर इंटिध दे पेताश्रे वो पांडु पुत्रा हस्तिनापूर में नहीं रह सकते हैं उन्हें एसी समय निश्काशिट करना होगा दुर्योधन वो तुम्हारे भाई हैं और नताच्छी का आदेश है कि तुम पांडु पुत्रों को प्रेम दोगे महाराज प्रेम आदेश से नहीं होता परिचय से ही तो प्रेम बढ़ता है महाराज और मेरे भांजों को पांडवों के साथ कोई परिचय ही तो नहीं तो फिर प्रेम कैसे कर पाएंगे इसलिए महाराज मेरा सुजाव है कि उन्हें प्रमाण कोटी के उद्ध्यान में कुछ समय के लिए जल क्रिडा के लिए साथ भेज़ना ही उची थोगा महराज ना साथ रहेंगे तो रधय के अंतर भी तो कम हो ही जाएंगे महराज उचित कह रहे है ओशक्री कल प्राता, सभी राजकुमार, प्रमाण कोटी जाएंगे सम्राण मुद्यान जाओगे कंड महोदे अब मेरे धनुष में इस बात की कमी है अभी धनुष आपके हाथ में है राजकुमार अर्जुन जिस शंड वो आत्मा में बस जाएगा सारी कम्या समाप्त हो जाएंगा आप भी धनुष धारी हैं? नहीं तो फिर आप धनुष के विशे में इतना किस प्रकड जानते हैं? पत्तों पर ओस की बुदे स्वयम ही आकर बैठती है पत्तों को स्नान करने नहीं जाना पड़ता ग्यान का भी ऐसा ही है प्राप्त करने पर तो कोई बंधन नहीं डाल सकता केवल ग्यान के रदर्शन पर बंधन होता है नगर को जानी मेरे कहने का तातपर्य स्वयम ही जान जाएंगे आपकी माता ने आपको मार्क दर्शन देने का अदेश दिया है कल प्रातकाल उपस्तित हो जाएंगा क्यान जाएंगा क्या बंधन धन जाएंगा क्या वर प्रातकाश क्या विद्यू क्या च्कतौ सुपने जाएंगा